हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल learning station पे। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करें। आज इस वीडियो में हम जिस टॉपिक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं वो है टेक्स्ट बुक, उसका meaning, definitions, types, importance, uses and evaluation of text books. तो सब, सबसे पहले शुरू करते हैं टेक्स्ट बुक के मीनिंग से। तो टेक्स्ट बुक के मीनिंग में हमें क्या पढ़ते हैं कि टेक्स्ट बुक क्या है, एक बुक है जो क्या है जिसमें क्या होता है कॉम्प्रिहेंसिव इंफॉर्मेशन होती है किसी भी कोर्स की और सब्जेक्ट की, जो स्टूडेंट्स के लिए क्या होती है, नीडफुल होती है, उनको क्या है वो पूरे साल में पढ़नी है। इसमें क्या होता है हमारे पास चैप्टर्स होते हैं, क्वेश्चन आंसर्स होते हैं, बुक एक्सरसाइज होती है। इसका जो मेन मोटिव क्या होता है, करिकुलम के अकॉर्डिंग बनाई गई होती है। इसका मेन मोटिव क्या होता है, लर्निंग स्टैंडर्ड्स को क्या है बढ़ाना। उसके बाद क्या है, टेक्स्ट बुक्स सिर्फ स्टूडेंट्स के लिए ही हेल्पफुल नहीं है, ये टीचर्स के लिए भी उतनी ही हेल्पफुल है, न्यू टीचर्स के लिए। फॉर एग्जांपल जैसे आप बीएड कर रहे हैं तो बीएड स्टूडेंट जो टीचर्स होते हैं उनके लिए हेल्पफुल किस तरीके से है कि उनके पास क्या है, एक तरीके से ये हेल्पिंग गाइड है जिसके माध्यम से वो बच्चों को क्या है टीच कर सकती हैं। उसके बाद पढ़ते हैं इसकी बेसिक सी डेफिनेशंस। अब पेपर में जब आपको ये एग्जाम में आएगा तो आपने ये डेफिनेशंस इसकी एक दो ज़रूर देनी है जब भी आपने ये क्वेश्चन फ्रेम करना है। तो डेफिनेशंस में हमारे पास सबसे पहले है text book is a book design for classroom use, जो दी थी हमारे पास बेकन ने। उसके बाद सेकंड है text book is a half of the apparatus of teaching, ये दी थी हमारे पास प्रोफेसर कीटिंग ने। उसके बाद है ऑक्सफोर्ड एडवांस लर्नर डिक्शनरी के द्वारा दी गई डेफिनेशन, जो क्या है, a book that teaches a particular subject and that is used specially in schools and colleges, कि जो क्या है किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट को टीच करती हैं और जो स्कूल और कॉलेजेस में क्या है यूज़ की जाती है। उसके बाद है इसके टाइप्स। तो टाइप्स में हमारे पास टेक्स्ट बुक के टाइप्स में सबसे पहले जो साइंस की टेक्स्ट बुक के बारे में हम पढ़ रहे हैं तो इसमें हमारे पास सबसे पहले है बुक्स रिलेटेड टू सिलेबस। मतलब कि अभी हम physical science की बात करें तो जो साइंस से रिलेटेड बुक्स होंगी इस टाइप में वो वाली आएंगी। उसके बाद सेकंड है हमारे पास सप्लीमेंट्री बुक्स, थर्ड है हमारे पास इंस्पायरेशनल बुक्स, फोर्थ है हमारे पास बैकग्राउंड बुक्स, फिफ्थ है हमारे पास रेफरेंस बुक्स और सिक्स्थ है हमारे पास books suited for creating interest in science. तो हमारा फर्स्ट है बुक्स रिलेटेड टू सिलेबस। तो इसमें क्या होता है, कोई भी साइंस की टेक्स्ट बुक जो क्या प्रिस्क्राइब की जाती है डिफरेंट स्टैंडर्ड्स के लिए और डिफरेंट स्टेट्स के लिए, एन सी ई आर टी क्या है इनको प्रोड्यूस करती है डिफरेंट क्लासेस के लिए। मतलब कि जो करिकुलम के अकॉर्डिंग डिज़ाइन की गई होती है उन बुक्स को क्या है हम इन कैटेगरी में डालेंगे जो क्या है बुक्स रिलेटेड टू सिलेबस। उसके बाद सेकंड है हमारे पास सप्लीमेंट्री बुक्स। तो सप्लीमेंट क्या होता है, जो कुछ समथिंग एक्स्ट्रा ऐड करे किसी भी चीज़ को। तो बुक का सप्लीमेंट्री क्या है, कुछ बुक्स ऐसी होती हैं जो एडिशनल में हम यूज़ करते हैं अगर हमारे पास कोई हमें ज़रूरत है कि हमें ये टॉपिक यहाँ से समझ नहीं आ रहा है तो हम किसी दूसरी बुक की हेल्प लेती है जिससे हमें एक्स्ट्रा नॉलेज मिलती है। तो वो बुक्स क्या होती हैं? सप्लीमेंट्री बुक्स। फॉर एग्जांपल इसमें हमारे पास है wonders of bond life and the harvest of sea. ये बुक्स है जो क्या है सप्लीमेंट्री बुक्स है जो बच्चों को क्या है नॉलेज प्रोवाइड करती है, जो थोड़ा बहुत उनकी स्टडी में गैप रह जाता है हमारी दूसरी अपनी टेक्स्ट बुक्स से। उसके बाद थर्ड है हमारे पास इंस्पायरेशनल बुक्स। तो इंस्पायरेशनल बुक्स क्या होती है? वो बुक्स जिनसे क्या है बच्चों को बेस्ट माइंड्स के बारे में पता चलता है, उनको इंस्पायरेशन मिलती है कि हाँ इन्होंने ऐसी डिस्कवरी की थी, ये ऐसे ऑब्जर्व करते थे और इन्होंने उससे क्या है बच्चे इंस्पायर होते हैं और उनकी साइंस में क्या है जो इंटरेस्ट है वो और ज़्यादा बढ़ता है। इसमें हमारे पास हम एग्जांपल्स ले सकते हैं, बायोग्राफीज हो सकती हैं साइंटिस्ट की। उसके बाद है द रोमांस ऑफ केमिस्ट्री. उसके बाद हमारे पास फोर्थ बुक है, fourth type of book text book है बैकग्राउंड बुक्स, जिसमें हमारे पास क्या है ये हमें नॉलेज देती है जो बैकग्राउंड नॉलेज होती है। जैसे हम अर्थ के बारे में पढ़ते हैं तो ये बताती है हमें द स्टोरी ऑफ अर्थ. हम खुद के बारे में पढ़ रहे हैं कि हमारे शरीर में क्या है, कितनी हड्डियां हैं, कितनी मांसपेशियां मांसपेशियां हैं, उन उसके बारे में है। जैसे द स्टोरी ऑफ मैन, ये हमें बैकग्राउंड नॉलेज देती है कि कैसे जो इंसान का एवोल्यूशन हुआ। उसके बाद the story of steam engine, telephone, मतलब कि जो हम यूज़ कर रहे हैं घर में कि वो कैसे बना, कैसे उसका इन्वेंशन हुआ, वो सारी बैकग्राउंड बुक्स जिनसे हमें इंफॉर्मेशन मिलती है कि ये कहाँ से आई। उसके बाद हमारी फिफ्थ है रेफरेंस बुक्स। तो रेफरेंस बुक्स क्या है, जो रेफरेंस पर्पस दी, दी जाती है। बेसिकली जब हम पढ़ते हैं तो कोई वर्ड ऐसे होते हैं टिपिकल से कि उनका पता नहीं होता, तो उनको रेफरेंस किया जाता है कि हाँ इस बुक से ये लिया गया है या इस बुक में आपको इसका मीनिंग मिलेगा। अ डिक्शनरी ऑफ साइंस इसी टाइप की है, एन इंसाइक्लोपीडिया ऑफ साइंस और हिस्ट्री ऑफ साइंस। उसके बाद हमारी last types of text book है books for creating interest in science. ये बुक्स हैं कि जिनको पढ़ के बच्चे का क्या है साइंस में इंटरेस्ट डेवलप हो। हम साइंस के बारे में पढ़ रहे हैं, physical science में टेक्स्ट बुक के बारे में पढ़ रहे हैं, तो हम साइंस के रिलेटेड ही बुक्स इसमें लिखेंगे। इसमें हमारे पास है साइंस इन होम, जैसे हमारे घर में किचन में कौन कौन सी साइंसेज यूज़ हो रही है, कौन कौन से हम केमिकल्स यूज़ करते हैं, मतलब कि जो हमारे उसमें मसाले वगैरह में पाए जाते हैं, नींबू में कौन सा एसिड्स होता है, एसिड बेस, ये सब कुछ साबुन में, तो वो क्या है सारा उसको बच्चे अगर उनमें पढ़ें उनके बारे में तो उनका क्या है साइंस में इंटरेस्ट डेवलप होता है। उसके बाद stories of scientific discoveries, wonders of the human body. तो ये सारी थी हमारी टाइप्स ऑफ टेक्स्ट बुक और इनका बेसिक सा इंट्रोडक्शन। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट है वो है importance of text book.
तो वैसे तो टेक्स्ट बुक की इंपॉर्टेंस बड़ी वास्ट है, पर हम बेसिक से कुछ 10-15 पॉइंट्स करेंगे जिनको आपको पेपर में क्या है इलेबोरेट करके लिखना है और क्वेश्चन को आंसर को फ्रेम करना है। तो हमारे पास फर्स्ट है सबसे पहले नेसेसरी फॉर टीचिंग साइंस। अभी साइंस एक ऐसा सब्जेक्ट है कि दिन बाय दिन वो क्या है कॉम्प्लेक्स होता जा रहा है। क्यों? क्योंकि नई नई इन्वेंशन हो रही है। अगर हम टेक्स्ट बुक का यूज़ ना करें, रिवाइज टेक्स्ट बुक का यूज़ ना करें, तो बच्चों को क्या है पुरानी नॉलेज ही मिलती रहेगी। तो इसलिए क्या है टेक्स्ट बुक क्या है नेसेसरी है साइंस टीच करने के लिए। उसके बाद सेकंड है provide knowledge in organised way for students. Books क्या है बच्चों को नॉलेज क्या है ऑर्गेनाइज्ड वे में प्रोवाइड करती है। ऐसे नहीं है जैसे हम अगर उन्हें साइंस पढ़ा रहे हैं, मान लीजिए हम उन्हें पीरियोडिक टेबल के बारे में पढ़ा रहे हैं, तो पहले हम ऐसे नहीं करेंगे कि उसका कोऑर्डिनेशन नंबर उसकी बैलेंसी से शुरू करेंगे। हम पहले उनको उनके सिंबल बताएंगे, उनके एटॉमिक नंबर बताएंगे, उनकी कॉन्फ़िगरेशन बताएंगे। उसके बाद ऐसे step by step organised way में बुक में ऐसे दिया जाता है, तो उस वे में बच्चों को पढ़ाया जाता है ताकि बच्चे क्या है उस नॉलेज को ईजिली ग्रेस्प कर सकें। उसके बाद थर्ड है हमारे पास help the learner to gain of left out points. अभी क्लास में टीचर ने आपको पढ़ाया, आप उस वक्त तो आपको याद है, बट आप जब घर पहुंचे तो आपको याद नहीं है। तो क्या है बुक का अगर आप सहायता लोगे तो बुक की हेल्प से आपको वो पॉइंट क्या है रिकॉल हो जाएंगे ईजिली जब आप उनको देखोगे। तो इसलिए ये हेल्प करती है जो पॉइंट छूट गया उनको दोबारा से गेन करने के लिए। फोर्थ है हमारे पास remove the faults of some teaching methods. ये क्या है बहुत सारे टीचिंग मेथड्स होते हैं, उनको क्या है जो उनमें फॉल्ट्स होते हैं उनको रिमूव करती है। फॉर एग्जांपल लेक्चर मेथड है, उसमें क्या है टीचर लेक्चर देता है, बच्चे उसमें पैसिव लर्नर होते हैं, वो क्या है सिर्फ सुनते हैं। और बुक क्या है उस चीज़ को क्या है नेग्लीफाई करता है, उसके फॉल्ट्स को क्या है रिमूव करता है। बच्चों के पास बुक है, बच्चे ईजीली उस चीज़ को क्या है पढ़ सकते हैं। फिर उसके बाद फिफ्थ है helps the teacher to know the number of topics taught. इसमें सिस्टमेटिक वे में टीचर के पास दिया गया होता है कि हाँ बुक में ये ये आपने टॉपिक पढ़ा दिए या पढ़ लिए हैं, तो टीचर को भी आइडिया लग जाता है कि हाँ मैंने यहाँ तक पढ़ा दिया, अभी मैंने ये शुरू करना है। क्योंकि उसके पास क्या है कुछ सीक्वेंस होता है कि कौन कौन से टॉपिक वो टिक कर सकता है बाकायदा उसको कि हाँ मैंने ये बच्चों को ये पढ़ा दिया है। उसके बाद हमारा सिक्स है essence of the experience teacher. Experience teacher के, के, के लिए क्या है एक एसेंस है ये एक्सपीरियंस टीचर्स के लिए। सेवन्थ है हमारे पास इंफॉर्मेशन इन सीक्वेंस। टीचर के लिए इंफॉर्मेशन है वो भी सीक्वेंस में होती है, जैसे बच्चों के में बच्चों के लिए ऑर्गेनाइज्ड वे में होती है। टीचर को पता होता है कि अभी उसने क्या पढ़ाना है, उसके बाद क्या पढ़ाना है, और धीरे धीरे क्या है जो सिंपल टू कॉम्प्लेक्स जाते हैं, जो प्रिंसिपल्स होते हैं टीचिंग के मैक्सिमाज होते हैं उनको फॉलो किया जाता है। Act as a guide for scientific thinking. अभी क्या है ये साइंटिफिक थिंकिंग डेवलप करने के लिए बच्चों में एक्ट एज ए गाइड करती है कि बच्चों में साइंटिफिक एप्टीट्यूड आए, उनमें साइंटिफिक थिंकिंग की डेवलपमेंट हो। उसके बाद है supplement to class classroom work. वही है कि ये क्लासरूम वर्क के लिए क्या है सप्लीमेंट्री होती है, कुछ छूट गया है, कुछ समझ नहीं आया या कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज गेन करनी है तो वो क्या है टेक्स्ट बुक से कर सकते हैं। टेंथ है Helpful for assignment preparation, assignment की प्रिपेयर करने के लिए ये क्या हेल्पफुल है। टीचर बच्चों को असाइन करता है कि हाँ जी ये आपका टॉपिक है, आपने इसको क्या है असाइनमेंट बना के लेके आनी है। बच्चा क्या है टेक्स्ट बुक की हेल्प से अपनी असाइनमेंट प्रिपेयर कर सकता है। उसके बाद है हेल्पफुल इन रिवीजन। अभी आपने पढ़ लिया है, स्टडी कर लिया है, आपकी क्लासेस ओवर हो गई है, अगर आपने उसको रिवाइज करना है जो भी आपने पढ़ा है तो आप टेक्स्ट बुक से ईजिली रिवाइज कर सकते हो। Homework can be given easily. जो टेक्स्ट बुक होती हैं, जैसे हमने पढ़ा कि इसमें क्वेश्चंस होते हैं, बुक एक्सरसाइज होती हैं, तो टीचर क्या है ईजिली बच्चे को होमवर्क असाइन कर सकता है कि आपने ये वाली एक्सरसाइज का ये वाला पार्ट करके आना है। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट है टू डेवलप ओपन माइंडनेस और साइंटिफिक वैल्यूज़। अभी ऐसा है कि इसमें बच्चों में साइंस की बुक पढ़ के उनमें साइंटिफिक वैल्यूज़ आती हैं और उनमें ओपन माइंडनेस आती है। ऐसे नहीं है कि वो एक ही टॉपिक पे अटके रहते हैं कि हाँ बस यही है, वो पूरा वास्ट उनके पास दी होती है, मटेरियल दिया होता है, बच्चे उसको पढ़ सकते हैं और ओपन माइंड से पूरी स्टडी कर सकते हैं उस टॉपिक के बारे में। उसके बाद हम नेक्स्ट है helpful to understand the basic concept. कुछ नहीं समझा है तो बुक क्या है हेल्पफुल रहती है अंडरस्टैंड करने के लिए जो भी कॉन्सेप्ट छूट गया है। इनकरेज क्लासरूम डिस्कशन। अभी क्या है बुक में, बुक से पढ़ रहे हैं, टीचर पढ़ा रहा है, बच्चों को कुछ समझ नहीं आया या उन्होंने कुछ देखा बुक में जो टीचर ने मिस कर दिया तो बच्चे पूछ सकते हैं सर या मैम इसका मतलब क्या है, ये ऐसा क्यों है, ये डिस्कवरी क्यों हुई। मतलब कि ये इनकरेज करता है जो क्लासरूम डिस्कशन होती है कि बच्चे क्या है क्वेश्चन पुट कर सकें। उसके बाद हमारा नेक्स्ट है यूजेज ऑफ टेक्स्ट बुक। तो जो यूजेज ऑफ टेक्स्ट बुक है वो समवट इंपॉर्टेंस ऑफ टेक्स्ट बुक्स में से ही लिए गए हैं, तो मैं आपको इसके की पॉइंट्स दूंगा, आप इसको इलेबोरेट कर लेना। तो हमारे पास फर्स्ट है guide, act as a guide, हमने पीछे पढ़ लिया। सेकंड है अंडरस्टैंडिंग ऑफ कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट की अंडरस्टैंडिंग आती है, साइंटिफिक एप्टीट्यूड की डेवलपमेंट होती है, होम स्टडी में यूजफुल होता है, स्लो लर्नर्स के लिए हेल्पफुल होता है, जिन्हें क्लास में समझ नहीं आए वो घर जाके पढ़ सकते हैं उस चीज़ को, और क्या है नॉलेज जो छूट गई है उसे ग्रास्प कर सकते हैं दोबारा से। उसके बाद है डेवलप स्किल्स, बच्चों में स्किल्स की डेवलपमेंट करते हैं, बच्चों को उसमें पिक्चर्स दी गई होती हैं, उनको ग्राफ्स दिए होते हैं, तो बच्चों में क्या है क्रिएटिविटी आती है। उसके बाद है स्पीड रिवीजन, रिवीजन करने में हेल्पफुल होती है। Supplement the class work, class work की क्या है ये सप्लीमेंट्री होती है। एक्यूरेट कंक्लूजन, इसमें जो कंक्लूजन दिया गया था वो एक्यूरेट होता है, किसी ऐसे मतलब हर किसी ने मुंह उठा के ऐसे बना के नहीं दिया होता है कि हाँ चलो भाई यही इसका कंक्लूजन है। बुक में क्या है इसकी इवेल्युएशन होती है, इसमें स्टडीज़ की जाती है कि हाँ ये बुक एक्यूरेट है, तब जाके ये बच्चों को प्रोवाइड की जाती है पढ़ने के लिए। तो इसका कंक्लूजन क्या होता है, एक्यूरेट होता है। यूजफुल फॉर असाइनमेंट, वही है कि टीचर ने असाइनमेंट दिया बच्चों को बनाने के लिए, तो बच्चे क्या है टेक्स्ट बुक का यूज़ कर सकते हैं उन असाइनमेंट्स को बनाने के लिए। उसके बाद हमारा नेक्स्ट है टेक्स्ट बुक इवेल्युएशन। तो इवेल्युएशन आपको पता है कि किसी भी चीज़ का हो सकता है इवैल्यूएशन, उसको इवैल्यूएट करती हैं, उसकी क्वालिटीज़ को इवैल्यूएट करती हैं। तो जो टेक्स्ट बुक इवैल्यूएशन है ये क्या है, is the way to choose which text book is suitable to need of the teaching learning process. मतलब कि बुक को इवैल्यूएट करती हैं कि क्या ये टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के लिए सूटेबल है भी या नहीं। अगर वो इस क्राइटेरिया को फुलफिल करती है तभी वो बुक क्या है बच्चों को प्रोवाइड की जाती है, स्कूल्स में भेजी जाती है। बेस्ड ऑन कनिंगवर्थ, कनिंगवर्थ क्या कहते हैं, the purpose of text book evaluation is to help the teacher to decide the learning resources with the best material in order to gain good learning. मतलब कि क्या है कि इसका पर्पस क्या होता है टेक्स्ट बुक इवैल्यूएशन का, कि टीचर को डिसाइड करने में हेल्पफुल होता है कि लर्निंग रिसोर्सेज क्या ये सही है, क्या ये मटेरियल बेस्ट है बच्चों को टीच करने के लिए। तो हमारे पास जो टेक्स्ट बुक इवैल्यूएशन है हम दो टाइप का पढ़ेंगे। सबसे पहले हमारे पास हंटर्स स्कोर कार्ड, सेकंड है हमारे पास बोगल्स चेकलिस्ट। तो हंटर्स स्कोर कार्ड के बारे में पढ़ते हैं। तो हंटर्स स्कोर कार्ड में क्या है, एक स्कोर कार्ड होता है, बुक को इवैल्यूएट किया जाता है और उस स्कोर कार्ड में हमारे पास सेवन पॉइंट्स होते हैं। उन सेवन पॉइंट्स के बेसिस पे क्या है, बुक्स को नंबर दिए जाते हैं। सबसे पहला हमारा पॉइंट है, नंबर वन है एजुकेशनल रैंक ऑफ ऑथर, कि ऑथर की क्वालिफिकेशन क्या है और इसके हमारे पास कितने पॉइंट है, फिफ्टी पॉइंट्स। सेकंड आता है मैकेनिकल मेकअप एंड कॉस्ट, कि जो बुक का मैकेनिकल मेकअप, उसकी कवर पेज कैसा है, उसकी बाइंडिंग कैसी है, पेज की क्वालिटी कैसी है, उसकी कॉस्ट कैसी है, उसके मिलते हैं हंड्रेड पॉइंट्स। उसके बाद है साइकोलॉजिकल साउंडनेस, कि क्या बुक साइकोलॉजी के प्रिंसिपल्स पर बेस्ड है, क्या ये प्रिंसिपल्स ऑफ टीचिंग को फुलफिल करती है, क्या जो मैक्सिमाज है टीचिंग के उनका यूज़ किया गया है, मतलब कि साइकोलॉजिकली ये बच्चों के लिए फिट है ना, तो वो देखा जाता है। उसके हमारे पास तीन सौ पॉइंट्स है। उसके बाद फोर्थ है सब्जेक्ट मैटर। ऐसे नहीं है कि मतलब अगर साइंस की बुक है तो subject matter related to science होना चाहिए, ऐसे नहीं है कि साइंस की बुक है और उसमें हिस्ट्री डाल दी, तो उसके कितने मार्क्स पॉइंट्स हैं हमारे पास ढाई सौ। उसके बाद फिफ्थ है लिटरेरी स्टाइल, मतलब कि लिखने का स्टाइल, जो फॉन्ट्स है वो ज़्यादा बड़े नहीं है या छोटे नहीं है, और जो मेन पॉइंट्स हैं उनको हाईलाइट किया गया है, या कोई भी अनफैमिलियर वर्ड आ रहा है, वर्ड्स आ रहे हैं तो क्या उनको इटालिक या बोल्ड में करके लिखा गया है, तो ये देखा जाता है। उसके बाद है लर्निंग एक्सरसाइज है कि उसमें एक्सरसाइज है या नहीं है। उसके बाद टीचर्स हेल्प है कि क्या टीचर के लिए हेल्पफुल है या नहीं है, तो इसके फिफ्टी पॉइंट। टोटल इसके कितने हैं, थाउजेंड पॉइंट्स बनते हैं। सॉरी मैंने गलती से हंड्रेड लिखा है, इसके टोटल थाउजेंड पॉइंट्स बनते हैं। उसके बाद हमारे नेक्स्ट है बोगल्स चेकलिस्ट। तो बोगल्स चेकलिस्ट चेकलिस्ट में हमारे पास टेन पॉइंट्स आते हैं। आप टेन पॉइंट्स याद रखो, बीच में आप अगर आपने उनकी डिटेल्स देनी है तो दे सकते हो, अदरवाइज आप टेन पॉइंट्स लिखोगे मोर देन सफिशिएंट है। तो फर्स्ट है हमारे पास क्वालिफिकेशन ऑफ ऑथर। उसमें आता है कि ऑथर ने क्या ये सब्जेक्ट पढ़ाया है, जो लिख रहा है उस बुक को क्या उसको उसकी नॉलेज भी है, उसके पास उस बुक को लिखने की क्या एडवांस डिग्री है जो वो सब्जेक्ट मैटर के बारे में लिख रहा है। थर्ड है क्या उसके पास असिस्टेंस है स्पेशलिस्ट की। उसके बाद है ऑथर्स फिलोसफी और point of view is in harmony. ऐसे तो नहीं है कि उसने जो लैंग्वेज यूज़ की है वो कोई भड़काऊ है, वो मतलब सोसाइटी की अकॉर्डेंस के अकॉर्डिंग होनी चाहिए। उसके बाद सेकंड है ऑर्गेनाइजेशन। तो ऑर्गेनाइजेशन में क्या आता है, सेंट्रल थीम आती है। ये वही आ गया कि साइंस की बुक है तो साइंस उसकी क्या है, सेंट्रल थीम, उसी से रिलेटेड उसमें कंटेंट होना चाहिए। सेकंड है यूनिट ऑर्गेनाइज्ड होनी चाहिए, use of topics already taught in schools. उसके बाद है question at the end of the chapter in order of difficulty, कि क्वेश्चंस क्या है चैप्टर के एंड में होने चाहिए और सिंपल टू क्या है उनकी डिफिकल्टी लेवल लो से क्या है बढ़ता जाना चाहिए, इस लेवल में होने चाहिए। थर्ड है हमारे पास कंटेंट। कंटेंट में हमारे पास है कंटेन ऑल नेसेसरी मटेरियल, उसमें सारा मटेरियल होना चाहिए जो भी बच्चों को साइंस में पढ़ाने के लिए चाहिए होगा। उसके बाद है cross reference within the book. Book में जैसे हम नेक्स्ट चैप्टर पढ़ रहे हैं तो बताया गया होगा कि हाँ ये आप पिछले अध्याय में पढ़ चुके हो। उसके बाद है historical development of science. Side में आपने देखा होगा कि बुक्स में एक इंडेक्स, एक बॉक्स सा दिया होता है जिसमें उसकी डेवलपमेंट दी गई होती है कि हाँ इस साइंटिस्ट ने किया था, ये डिस्कवरी कैसे हुई थी। उसके बाद है topic of advance science. Advance science के टॉपिक्स होने चाहिए जो जो न्यू रिसर्चेज हो रही है। उसके बाद है social significance of science is stressed, कि साइंस का सोशल सिग्निफिकेंस क्या है, वो कैसे सोसाइटी के लिए हेल्पफुल है, उस पर क्या है स्ट्रेस किया जाना चाहिए, इसके अकॉर्डिंग भी पॉइंट्स दिए जाते हैं। फोर्थ है हमारे पास बोगल चेकलिस्ट में प्रेजेंटेशन ऑफ मटेरियल, की मटेरियल किस तरीके से प्रेजेंट किया गया है, इंडक्टिव अप्रोच का यूज़ किया गया है, क्या एग्जाम्पल से रूल्स की तरफ गए हैं, problem solving aspects of science. अभी साइंस क्या है, जितनी प्रॉब्लम सॉल्व की जाएंगे उतनी ज़्यादा आपको नॉलेज आएगी और उतना आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। तो क्या उसमें प्रॉब्लम दी गई है। Author style is informal and interesting, कि ऑथर्स ने जो लिखा है, अभी इसमें हम प्रेजेंटेशन की बात कर रहे हैं तो इसमें स्टाइल उसका लिखने का कि उसने किस तरीके से प्रेजेंट किया है, क्या वो इंटरेस्टिंग है, बच्चे उसमें इंटरेस्ट ले रहे हैं। अनफैमिलियर टर्म्स इन इटालिक और बोल्ड फेस, वही है कि जो कोई न्यू वर्ड्स आ रहे हैं जिनके बारे में बच्चों को नहीं पता है, क्या उनको हाईलाइट किया गया है। Principles are set in italic और बोल्ड टर्म्स, कि जो प्रिंसिपल्स हैं साइंस के उनको अलग से हाईलाइट करके कि बच्चों को क्या है इजीली वो चीज़ अलग से चमक के दिखे कि हाँ ये क्या है प्रिंसिपल है। उसके बाद इस बोगल चेक लिस्ट में फिफ्थ है हमारे पास एक्यूरेसी। जो टेक्स्ट बुक होनी चाहिए उसका उसमें एक्यूरेसी होनी चाहिए। फर्स्ट है इंडेक्स।
उसके बाद मतलब इंडेक्स जिसमें पूरा दिया जाता है कि ये चैप्टर है, ये इतने से इतने पेज पर है, सेकंड चैप्टर है, ये यूनिट्स है, इसको ऐसे डिवाइड किया गया है। Items are scientifically correct, scientifically correct होनी चाहिए। खुद से कोई ऐसे थ्योरी बना के नहीं है कि हाँ मतलब साइंस है, कुछ किसी का मन किया उठा के लिख दिया। उसमें प्रॉपर स्टडीज़ होती हैं, अकॉर्डिंग टू साइंटिफिक जो स्टडीज़ होती हैं उसके बेसिस पे ही लिखी होनी चाहिए। Teleological expression are avoided, personification is avoided, no ambiguous language. उसके बाद हमारे पास सिक्स्थ है रीडेबिलिटी। उसमें हमारे पास रीडेबिलिटी में क्या है, average number of words in sentence की जो एक सेंटेंस में जो एवरेज नंबर ऑफ वर्ड्स होने चाहिए, ऐसे नहीं कि बहुत ज़्यादा हो और बहुत कम हो। उसके बाद है sixty percent of the sentences are simple and compound, कि सिक्सटी परसेंट सेंटेंसेस क्या है, सिंपल होने चाहिए। पर्सनल रेफरेंस दिए जाने चाहिए, applications for abstract principles, affix per word, her word के क्या है एफिक्स बताए जाने चाहिए। उसके बाद हमारे पास सेवन्थ है अडेप्टेबिलिटी। अडेप्टेबिलिटी में हमारे पास क्या है, सेटिस्फैक्ट्री फॉर ऑल स्टूडेंट्स, सभी स्टूडेंट्स के लिए सेटिस्फैक्ट्री होनी चाहिए। Suitable of rural and urban students, जो ग्रामीण और शहरी क्षेत्र के बच्चे होते हैं उन सबके लिए क्या है ये सुटेबल होनी चाहिए। Some section can easily be removed if needed, अगर कोई सेक्शंस ऐसे हैं कि उनको मतलब ज़रूरी नहीं है तो उनको क्या है इजीली नेग्लेक्ट किया जाए, ऐसी अडेप्टेबिलिटी होनी चाहिए टेक्स्ट बुक्स की। उसके बाद है टीचिंग एड्स, नहीं इसका लास्ट रह गया फिट्स कम्युनिटी नीड्स। उसके बाद एट्थ पॉइंट है टीचिंग एड्स। तो टीचिंग एड्स में क्या है, समरीज होनी चाहिए, क्वेश्चंस होने चाहिए, प्रॉब्लम्स होनी चाहिए, रेफरेंसेस होनी चाहिए, अपेंडिक्स होनी चाहिए, टीचर्स मैनुअल होना चाहिए और an animated up to date film होनी चाहिए। उसके बाद नाइन्थ है हमारे पास इलस्ट्रेशंस, मतलब कि कैसे दर्शाया गया है, मॉडर्न इलस्ट्रेशंस होनी चाहिए, फोटोग्राफिक रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए, चार्ट्स होने चाहिए, लाइन कट्स होने चाहिए, फिगर्स होने चाहिए प्रॉपर, जिससे क्या है बच्चे का इंटरेस्ट डेवलप हो। नेक्स्ट है हमारे पास बोगल्स चेकलिस्ट का टेंथ पॉइंट अपीयरेंस। अपीयरेंस में क्या देखा जाता है, उसका कवर पेज देखा जाता है टेक्स्ट बुक का, size and shape of text book की बुक क्या है ज़्यादा मोटी तो नहीं है, उसकी शेप अच्छी है अकॉर्डिंग टू जो नीड्स है वैसी है। उसके बाद है उसका डिज़ाइन की बुक का डिज़ाइन कैसा है, साइज़ ऑफ द टाइप की जो उसमें टाइपिंग की गई है उसका जो साइज़ है वो कैसा है। तो ये थी हमारी बोगस चेकलिस्ट। उसके बाद हम करते हैं इसका कंक्लूज़न। जब भी आपको एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आए, जब आपने उसको अटैम्प्ट किया तो लास्ट में आप दो तीन लाइंस का कंक्लूजन जरूर लिखना है। दो मार्क्स आपको कंक्लूजन के ही मिलते हैं। तो कंक्लूजन में हम क्या लिख रहे हैं कि text book provide organised units of work, it give a great contribution in the teaching learning process. Basic आप जो आपने पीछे पढ़ा उसके बारे में आपने लिखना है कि टेक्स्ट बुक क्या है, हमें यूनिट्स ऑर्गेनाइज्ड वे में देती है, कंट्रीब्यूट करती है टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को, टीचर्स के लिए भी हेल्पफुल है, लर्नर्स के लिए भी है।
ये क्या है, हमें प्लान देती है लेसन्स का जो हमने कवर करनी है कि कितनी डिटेल में कवर करनी है। ये क्या है, हमको बैलेंस्ड इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करती है, ऐसी नहीं कि बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दे रही है या बहुत ही कम इन्फॉर्मेशन दे रही है। जो बच्चे की नीड्स के, उसके मेंटल एज के अकॉर्डिंग बच्चे को होनी चाहिए उतनी ही नॉलेज क्या है, उसको इन्फॉर्मेशन क्या है प्रोवाइड की जाती है। तो ये था इसका, हमने जो टॉपिक किया टेक्स्ट बुक का, उसका meaning, types, importance, uses and evaluation, उसका हमने लास्ट में कंक्लूजन किया। तो आज के लिए इतना ही था। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ साथ शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करें। Thanks for watching.